नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. उत्तराखंड में pushkar singh dhami के नेतृत्व में नया मंत्रिमंडल आज आकार ले लेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब की मौजूदगी में भव्य शपथ ग्रहण समारोह देहरादून के परेड ग्राउंड मैदान में आयोजित होने जा रहा है। एक लिस्ट हमने बनाई है, सत्रह नाम हमने इस लिस्ट में रखे हैं। ये नाम बढ़ भी सकते हैं और इनमें से कुछ नामों को बहुत आसानी से खारिज भी किया जा सकता है, लेकिन हमने अपनी समझ के हिसाब से मोटा-मोटा सत्रह नामों का चयन किया है। ग्यारह वो नाम हो सकते हैं जो मंत्रिमंडल में जगह पा सकते हैं, तो ग्यारह ही लोगों को एडजस्ट कर सकती है pushkar singh dhami की कैबिनेट। बारहवें सदस्य खुद pushkar singh dhami हैं, जिनके नेतृत्व में सरकार का गठन होना है। संवैधानिक प्रक्रिया के हिसाब से मुख्यमंत्री सहित कुल बारह ही मंत्रियों को शपथ दिलाई जा सकती है। कुछ नामों की हम चर्चा कर रहे हैं जिनको मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा भी स्पीकर का पद है, डिप्टी स्पीकर का पद है, प्रदेश अध्यक्ष का भी पद है। इनके नामों में भी इन्हीं नामों में से घूम फिरकर नाम फाइनल किए जा सकते हैं। किस मंत्री का कद बढ़ेगा या कहें कि किस विधायक का, किस नेता का कद बढ़ेगा, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। कई नेता इसमें ऐसे हैं जो कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में शामिल हुए थे, लेकिन अब बीजेपी की नीतियों में, रीतियों में पूरी तरीके से रम चुक-, चुके हैं। सुबोध उनियाल जो नरेंद्र नगर के विधायक हैं चार बार के, उनके बारे में यह कहा जाता है कि अब वो भारतीय जनता पार्टी के रंग में पूरी तरीके से रम चुके हैं। सुबोध उनियाल का नाम मुख्यमंत्री की रेस में भी था, मुख्यमंत्री की कुर्सी एक ही है, वो धामी साहब को मिल गई। ऐसा माना जा रहा है कि इस सरकार में सुबोध उनियाल बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। वैसे सुबोध उनियाल पिछली कैबिनेट में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे और सरकारी प्रवक्ता थे, उत्तराखंड शासन के वो प्रवक्ता थे, तो नंबर दो की हैसियत उनके पास आ गई थी। पहले मदन कौशिक के पास ये हैसियत हुआ करती थी जब त्रिवेंद्र रावत की सरकार होती थी, लेकिन मदन कौशिक को बाद में प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया था और सरकार में नंबर दो की हैसियत सुबोध उनियाल की मानी जाती थी। तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि इस सरकार में सुबोध उनियाल का कद कितना और बढ़ता है। एक और हैवीवेट मंत्री थे पिछले शासन में, वो थे सतपाल महाराज। अपने रसूख के लिए सतपाल महाराज जाने जाते थे। भारतीय जनता पार्टी के साथ-साथ संघ में सतपाल महाराज की ऊंची पैठ थी। मुख्यमंत्री की रेस में एक बार फिर वो पिछड़ गए। पिछले शासन में उनके पास पर्यटन जैसा महत्वपूर्ण विभाग था। इस बार सतपाल महाराज पर नजर खास तौर पर रहेगी कि आखिर उन्हें कहां एडजस्ट धामी सरकार करती है।
पौड़ी गढ़वाल से सतपाल महाराज बड़े दावेदार हैं। धन सिंह रावत श्रीनगर के विधायक, बहुत कड़ी लड़ाई उन्होंने लड़ी और बहुत कड़े मुकाबले में वो जीते हैं गणेश गोदियाल से। बड़ा मजबूत दावा उनका इस बार मुख्यमंत्री बनने को लेकर था, वो बाजी तो उनके हाथ से निकल गई। पिछले शासन में पहले वो राज्य मंत्री थे, बाद में उनका प्रमोशन करके उन्हें कैबिनेट मंत्री बना दिया था। इस बार देखना है कि कैबिनेट मंत्री उनको मिलता है तो उनके खाते में कौन-कौन से महत्वपूर्ण विभाग जाएंगे। पिछले शासन में उनको उच्च शिक्षा और स्वास्थ्य जैसा महत्वपूर्ण विभाग दिया था। उच्च शिक्षा के मामले में धन सिंह रावत की कई बार आलोचना हुई, लेकिन इस बार देखना होगा कि कैसे उनको विभाग आवंटित किए जाते हैं। पौड़ी के ये दोनों मंत्रियों पर खास तौर पर नजर रहेगी। पिछली सरकार में अरविंद पांडे एक मंत्री थे, खेल जैसा और शिक्षा जैसा महत्वपूर्ण विभाग अरविंद पांडे के पास था। उधम सिंह नगर जिले का वो प्रतिनिधित्व करते हैं। उधम सिंह नगर के कोटे से ही पुष्कर सिंह धामी भी पिछली बार मुख्यमंत्री बने थे। एक ही मुख्यमंत्री होता है, लेकिन उधम सिंह नगर का वो प्रतिनिधित्व करते थे। अगर विधानसभा की हम बात करते हैं उधम सिंह नगर जिले का, इस बार ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि अरविंद पांडे के खाते में क्या उपलब्धि होती है, अरविंद पांडे का कद कितना बढ़ाया जाता है। रेखा आर्या एक विधायक थी सोमेश्वर से, इस बार फिर से वो जीत गई हैं। पिछली बार सरकार का वो महिला चेहरा भी थी और आरक्षित वर्ग से वो आती थी। और इस बार ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि जैसे उनका प्रमोशन पुष्कर सिंह धामी की कैबिनेट में हुआ था, उससे पहले उनको राज्य मंत्री दिया गया था, बाद में उन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया था। इस बार उनके खाते में क्या उपलब्धि जुड़ पाती है, तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। बिशन सिंह चुफाल एक और बड़े कद्दावर नेता थे। पिछले बार दो मुख्यमंत्रियों के शासन में उनको जगह नहीं मिली थी, लेकिन पुष्कर धामी की कैबिनेट में बिशन सिंह चुफाल शामिल हो गए थे। इस बार बिशन सिंह चुफाल के पास क्या होगा, उनका कद कितना बढ़ेगा, ये देखने वाली बात होगी। बंशीधर भगत कालाढूंगी के एक और विधायक, जो पिछले शासन में बाद में जब तीसरा शासन था बीजेपी का, पुष्कर सिंह धामी का, तभी उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था। उससे पहले उनको बाहर रखा गया था। धामी साहब से पहले वो कैबिनेट में आने से पहले वो प्रदेश अध्यक्ष जरूर बना दिए गए थे। इस बार ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि बंशीधर भगत को कहां पर एडजस्ट किया जाता है। जोशी साहब, गणेश जोशी को तीसरी कैबिनेट, तीसरा जो मुख्यमंत्री बनाया गया था पुष्कर सिंह धामी, वहां पर शामिल किया गया था। तो गणेश जोशी को भी देखना होगा कि उनका कद कितना बढ़ाया जाता है। गणेश जोशी मसूरी विधानसभा का प्रतिनिधित्व करते हैं, देहरादून जिले की ये सीट है और फौजी, पूर्व फौजी हैं गणेश जोशी, इसलिए उनको पिछली बार एलिवेट कर दिया गया था, उनका कद बढ़ाया गया था। इस बार कहां पर वो स्टैंड करेंगे ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। तो ये पिछली बार की कैबिनेट थी, इसके आठ सदस्यों की हमने बात करी। इन आठ सदस्यों पर ध्यान रखना बहुत दिलचस्प होगा कि इन आठ सदस्यों को कैसे एडजस्ट किया जाता है। लेकिन अब कुछ और ऐसे नाम हैं जो मैं यहाँ पर बताने की कोशिश करूँगा और हम समझेंगे कि उनको कैसे एडजस्ट किया जा सकता है। ऋषिकेश के विधायक प्रेमचंद अग्रवाल लगातार चौथी बार वो विधायक बने हैं, बड़े मतों से वो चुनाव जीते हैं। पिछले शासन में वो विधानसभा के अध्यक्ष थे, इस बार कैबिनेट मंत्री का उनका दावा है। कितना मजबूत दावा होता है ये देखने वाली बात होगी। मदन कौशिक हरिद्वार के लगातार पांचवी बार के विधायक हैं। पिछली बार दो जब धामी साहब की कैबिनेट थी तब वो एग्जिट हो गए थे और तब उनको प्रदेश अध्यक्ष की बड़ी जिम्मेदारी दी गई थी। मदन कौशिक के बारे में ये कहा जाता है कि संसदीय कार्य का उनको अच्छा अनुभव है और पार्टी उसका लाभ जरूर लेगी कि विधानसभा के भीतर संसद की कार्यवाही, सदन की जो कार्यवाही है उसको कैसे संभालना है। तो मदन कौशिक के जो अनुभव है उसका कितना लाभ पार्टी उठा पाती है, सरकार उठा पाती है, ये देखना होगा कि मदन कौशिक और गणे जो प्रेमचंद अग्रवाल है इनको किस तरीके से सरकार नई भूमिका में ला सकती है। तो इनको इनको देखना भी, इनके नामों को देखना भी बहुत दिलचस्प होगा कि इन्हें कहाँ एडजस्ट किया जाता है। तीन नाम मैं देहरादून जिले की तीन विधानसभाओं के ले रहा हूं और ये बड़े महत्वपूर्ण नाम हैं, जबरदस्त चर्चाओं में रहे थे। पहला नाम तो है विनोद चमोली का। विनोद चमोली का नाम तब ज़्यादा सुर्खियों में आया जब विनोद चमोली को प्रदेश अध्यक्ष बनाने की चर्चा हुई। एक चिट्ठी भी वायरल हो गई थी, लेकिन बाद में इसका खंडन कर दिया गया। तो विनोद चमोली को मदन कौशिक से रिप्लेस कराने की चर्चा थी कि मदन कौशिक के नेतृत्व में पार्टी चुनाव में नहीं जाएगी, बल्कि विनोद चमोली के नेतृत्व में जा सकती है। चुनाव से पहले इस तरीके की चर्चाएं बहुत थी, लेकिन मदन कौशिक ने भी कुछ मैनेज किया और कुछ बाजी विनोद चमोली साहब के हाथ से निकल गई। अब ये देखना होगा कि विनोद चमोली को कहाँ पार्टी एडजस्ट करती है। विनोद चमोली और उनके टीम का यह दावा है कि विनोद चमोली अपने इतिहास में कोई भी चुनाव नहीं हारे, चाहे वो पालिका के सभासद का हो, पार्षद जिसको कहा जाता है, चाहे वो पालिका अध्यक्ष के हैसियत से रहे हों, चाहे दो बार देहरादून जैसे बड़े नगर निगम के मेयर रहे। 2017 में भी विधायक चुने गए धर्मपुर सीट से और 2022 में दूसरी बार विधायक चुने गए हैं। प्रशासनिक अनुभव जिसको कहा जाता है, राजनीतिक सूझबूझ और आंदोलनकारियों का एक बड़ा नाम विनोद चमोली है। उनको कैसे और कहां एडजस्ट ये शासन करता है, ये वाला रिजिम करता है, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। एक और दूसरा नाम है उमेश शर्मा काऊ। 2016 में कांग्रेस की टूट में उमेश शर्मा काऊ भी बीजेपी में शामिल हो गए थे, लेकिन पिछली बार वो मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हो पाए थे। जो रिकॉर्ड जीत का बना था 2017 में भी और 2022 में भी, वो इन्हीं के नाम है। रायपुर विधानसभा से ये चुनाव लड़ते हैं और बड़े जबरदस्त अंतर से रिकॉर्ड वोटों से जीतना इनका खासियत इनकी मानी गई है। उमेश शर्मा, ऐसा बताया जाता है कि जिस वक्त यशपाल आर्य अपने बेटे के साथ कांग्रेस में शामिल हुए थे 2021 के आखिर होते होते, उमेश शर्मा काऊ भी उस समय शामिल होने जा रहे थे कांग्रेस में, लेकिन बीजेपी के बड़े नेताओं के संपर्क में आने के कारण इन्होंने अपना फैसला बदल लिया था और बीजेपी को ये छोड़कर नहीं गए थे। जिस समय हरक सिंह रावत पार्टी से बगावत करने की मुद्रा में नजर आ गए थे, कैबिनेट में ही उन्होंने बगावत जैसे सुर दिखा दिए थे, तो उस समय हरक सिंह रावत को मनाने और उनके साथ दोस्ती गाड़ने जैसी बात उमेश शर्मा काऊ की भी हुई थी। हालाँकि कुछ इस तरीके के आरोप भी उमेश शर्मा काऊ के ऊपर लगते हैं, जो कांग्रेस या उनके विरोधी लगाते हैं कि इन्होंने कहीं ना कहीं कुछ जासूसी की है हरक सिंह रावत की, और वो खबर को लीक उमेश शर्मा काऊ ने किया था। तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि उमेश शर्मा काऊ की इन दिनों जो बीजेपी के कुछ बड़े नेता केंद्र में हैं उनके साथ काफ़ी नज़दीकियां हैं, कैसे ये एडजस्ट हो पाते हैं या कैसे पुष्कर धामी की सरकार इनको एडजस्ट कर पाती है, या दिल्ली का जो नेतृत्व है वो कैसे उमेश शर्मा काऊ के रो, रोल को महत्वपूर्ण मानते हुए उनको एडजस्ट करता है। खजान दास राजपुर विधानसभा के सदस्य एक बार फिर से निर्वाचित हुए हैं। उनके बारे में भी चर्चा है कि कहीं ना कहीं पार्टी अपने एक ऐसे वर्ग को जो आरक्षित वर्ग है उसको एक मैसेज देना चाहती है, क्योंकि उसका भरपूर समर्थन बीजेपी को मिला है, बम्पर वोट जो आरक्षित वर्ग है उसने दिया है बीजेपी को, तो खजान दास के नाम की भी चर्चा है। हालाँकि जो पिछली सरकार में रेखा आर्य थी वो आरक्षित वर्ग से ही है। ऐसे में चंदन रामदास का नाम भी आता है जो बागेश्वर से जीतते आए हैं, आरक्षित वर्ग से ही वो आते हैं, तो इनमें किसको एडजस्ट किया जाएगा वो देखने वाली बात है। बहुत महत्वपूर्ण नाम, अब मैं कोटद्वार विधानसभा की तरफ बात करता हूं, ऋतु खंडूड़ी। उनका नाम तो मुख्यमंत्री की रेस में भी चलाया जाने लगा था और काफ़ी ज़ोरदार चर्चा थी कि महिला नेतृत्व उत्तराखंड को मिल सकता है, महिलाओं ने बम्पर वोट बीजेपी को किया है। तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि इस बार ऋतु खंडूड़ी को कहाँ एडजस्ट किया जाता है। ऋतु खंडूड़ी महिला मोर्चा की अध्यक्ष हैं। ऋतु खंडूड़ी का टिकट यमकेश्वर से काटा गया था और उनको कोटद्वार भेजा गया था। ये माना जा रहा था कि कोटद्वार सीट बीजेपी के हाथ से निकली हुई सीट है, लेकिन ऋतु खंडूड़ी एक बड़े अंतर से चुनाव जीत गई सुरेंद्र सिंह नेगी से। तो ऋतु खंडूड़ी के बारे में भी देखना होगा कि बीजेपी का ये नेतृत्व उन्हें कहां पर एडजस्ट करता है। दो तीन नाम और हैं जिनके बड़ी जबरदस्त चर्चा है। एन चुनाव से पहले जब नामांकन दाखिल हो रहा था उससे ठीक पहले किशोर उपाध्याय बीजेपी में शामिल हो गए थे टिहरी से। किशोर उपाध्याय कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष थे, टिहरी से दो बार के विधायक थे, गांधी परिवार के काफी नजदीकी माने जाते थे। तो किशोर उपाध्याय के बारे में भी चर्चा है कि उनको भी पार्टी किसी बड़े प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल कर सकती है। गढ़वाल में या टिहरी संसदीय सीट का किशोर उपाध्याय एक बड़ा चेहरा हो सकते हैं। किशोर उपाध्याय का जो रोल है वो पूरे गढ़वाल क्षेत्र में ब्राह्मण नेता के रूप में उनको स्थापित किया जा सकता है सुबोध उनियाल के साथ साथ। तो ये देखना बहुत महत्वपूर्ण है कि कैसे इनको एडजस्ट किया जाता है। सुबोध उनियाल, किशोर उपाध्याय, विनोद चमोली का भी नाम गढ़वाल के ब्राह्मण नेताओं के रूप में बहुत तेजी से आगे बढ़ता हुआ नजर आता है। जो भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व है वो इनको ब्राह्मण नेतृत्व के रूप में प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहा है। मुन्ना सिंह चौहान विकासनगर से लगातार दूसरी बार विधायक बन गए हैं। इससे पहले भी हालांकि विधायक रहे हैं, लेकिन ये 2017 और 2022 लगातार दो बार विधायक रहे हैं। नव प्रभात को उन्होंने विकासनगर में हराया और बहुत चुनौतीपूर्ण वहां पर मुकाबला माना जा रहा था कांग्रेस और बीजेपी के बीच में, लेकिन मुन्ना सिंह चौहान अपनी सीट बचाकर ले गए। कहा जाता है कि मुन्ना सिंह चौहान को संसदीय जो परंपराएं हैं, संसदीय जो ज्ञान है, उसका अच्छा समझ, उसकी अच्छी समझ मुन्ना सिंह चौहान को है और बीजेपी पिछले रिजिम में उनको एडजस्ट करना चाहती थी, लेकिन उनके नाम पर कहीं एडजस्टमेंट हुआ नहीं। इस बार मुन्ना सिंह चौहान को कहाँ एडजस्ट किया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। मुन्ना सिंह चौहान के नाम की भी चर्चा काफ़ी ज़ोरदार तरीके से चल रही है। अगर टिहरी संसदीय सीट की हम बात करते हैं तो मुन्ना सिंह चौहान उस सीट में अच्छा खासा दखल रखते हैं और कांग्रेस के जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं या पूर्व नेता प्रतिपक्ष हैं प्रीतम सिंह, उनकी टक्कर आमतौर पर मुन्ना सिंह चौहान से ही होती है, भले ही उनकी सीट अलग-अलग है, लेकिन उस क्षेत्र के बड़े नेताओं में मुन्ना सिंह चौहान और प्रीतम सिंह को माना जाता है। इसलिए प्रीतम सिंह को भी देखना होगा कि पार्टी कैसे और कहां पर एडजस्ट करती है। युवा नेतृत्व की बात होती है, युवाओं को मौका दिए जाने की बात होती है, तो यहां पर बात विनोद कंडारी की भी हो रही है। देवप्रयाग विधानसभा सीट से वो दूसरी बार जीते हैं। 2017 में जब विनोद कंडारी चुनाव जीते थे तो ये बताया जा रहा था कि विनोद कंडारी का पक्ष कमजोर है और उनकी तैयारी बहुत बेहतर नहीं है, लेकिन अपने युवा जोश के साथ बीजेपी के बड़े नेतृत्व का साथ उनको मिला और 2017 में उन्होंने दो-दो पूर्व कैबिनेट मंत्रियों को, एक तो तत्कालीन कैबिनेट मंत्री थे मंत्री प्रसाद नैथानी, कांग्रेस जो निर्दलीय थे उस समय और बड़ा मजबूत उनका मंत्रिमंडल में हिस्सा था, पेयजल और शिक्षा जैसा बड़ा विभाग मंत्री प्रसाद नैथानी संभाला करते थे हरीश रावत और विजय बहुगुणा की सरकार में। और दूसरे थे पूर्व कैबिनेट मंत्री और उत्तराखंड क्रांति दल के बड़े नेता दिवाकर भट्ट। उन दोनों के साथ विनोद कंडारी का मुकाबला था देवप्रयाग विधानसभा सीट से। 2017 में भी विनोद कंडारी ने उन दोनों बड़े नेताओं को धूल चटाई और 2022 में भी विनोद कंडारी अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा गए। युवा हैं, दिल्ली की राजनीति में भी उनका दखल माना जाता है, केंद्र में उनकी पैरवी करने वाले भी कई बड़े नेता हैं और माना जाता है कि उनकी पैरवी के कारण ही उनको 2017 में पहली बार विधानसभा का टिकट दिया था, जिसका फायदा विनोद कंडारी उठा गए जीतते हुए, और इस बार भी वो जीत गए। तो विनोद कंडारी के नाम को भी देखना होगा कि उनके नाम पर भी क्या बात होती है। ये बीजेपी के कुछ 16-17 नेता हैं जिनके हमने चर्चा की। इसके अलावा भी कई और नेता हो सकते हैं जिनके नाम पर पार्टी अपने भीतर से मंथन कर रही होगी। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो चुनावी राजनीति में शामिल नहीं हुए होंगे, उनको भी किसी ना किसी रोल में पार्टी बड़े मंच पर मौका दे सकती है। तो ये देखने वाली बात होगी कि पहले कल जो मंत्रिमंडल आकार लेगा वो क्या होगा, कौन-कौन से समीकरणों से कहां-कहां के नेताओं को एडजस्ट किया जाएगा, क्षेत्रीय या जातीय संतुलन किस तरीके से साधा जाएगा और कैसे उसके बाद जो प्रदेश स्तर की राजनीति है उसमें भी बदलाव करने की, संगठन में बदलाव करने की जो बात हो रही है उनमें भी इन नेताओं में से किसी न किसी को शामिल करके एडजस्ट किया जा सकता है। तो ये देखना होगा, थोड़ा इंतजार करना होगा। ढाई से तीन बजे के बीच में जब शपथ ग्रहण हो रही होगी तो बहुत सारी तस्वीर, बहुत सारे समीकरण बिल्कुल सबके सामने आ जाएंगे और तस्वीर सामने होगी अगले पाँच साल कैसे बीजेपी निकालेगी उत्तराखंड में, इसका खाका एक तरीके से खींच दिया जाएगा। तो साथियों, आज की रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में एक बार फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।